बस लेस्ट कुकिंग के एक ताजा तरीन एपिसोड के साथ आगे है रुबिना सिर्फ आपके लिए आज भी एक यूनीक सी रेसिपी मैं लेकर आई हूँ वो ये है कि आज हम बनाने वाले हैं फ्राइड शेजवान इडली अब उसके लिए मैंने क्या किया है बहुत ही सिंपल सा काम किया है एक कप मैंने चावल ले लिया था और आधा कप जो है वो उड़त की सफिद डाल ले ली थी उसको राग भर भिगोई रखा ठीक है उसके बाद मैंने उसको सुबे मिक्सी में दोनों को पीस लिया अच्छे से पारीसा ऑचं तो थैबल स्कून जो है दही अच्छे तरीगे से फेटके उसमें डाली और चुटकी भर वेकिग पाउड़र मैंने उसमें डाला और इडली का एक बैटर बना लिया उसके बाद मैंने वो बैटर को हमारे इडली मोल्ड के अंदर अच्छे तरीगे से लिण अब इसके हम करने वाले हैं पीसिस, ओके यह देखे, काट लेंगे चार हिस्सों में हमारी इडलियों को, यह होगी तीसरी भी या आखरी, अब हम करेंगे हमारा इंडक्शन ओन, हमारा इंडक्शन हो गया है अन, हमारी फ्राइपन हो रही है, गरम पोड़ा सा तेल डाल इडली तो मैं आपके सामने काट चुकी हूँ और बाकी के सामान मैं इसलेह नहीं बताया आपको कि कि जैसे-जैसे हम यूस करते जाएगे, इसे इसमाल करते जाएगे, वैसे-वैसे मैं आपको बताती जाओंगी, ठीक है, तो हमारा तेल हो रहा है, गरम, चले दालते हैं, ह मिक्स, आ रही है इसकी खुश्पू, इसमें दालेंगे थोड़ा सा पोकोनट पाउडर, यानि होपरे का गुरादा, थोड़ा सा यानि एक टेबल स्पून, हमारा कुरियांडर, तरेंगे अच्छे से मिक्स, इसके बाद हम दालने वाले हैं हमारी शेजवान सॉस, यह तीन माउट पॉर्टरिंग है, विल्कुल आपको पसंद आएगी और आप एक बार बनाओंगे न, I'm sure कि आप बार बार इसे बनाते रहोगे, ताल देंगे हमारी इडली, जो हमने फोर पीसे में करके रखा है, सारी के सारी इडली जो है, यह हमारे फ्राइपेंड में चली जाए हमारा जो मसाला हमने तयार किया था, यह पूरी तरीके से इसमें चले गया है, अब आती है हमारी टमाटो कैचप के बार, यह आप दालोगे तो इसमें तीखा पन तो आएगा ही आएगा, साथ ही साथ इसमें इमली का और टमाटो कैचप का खटा पनाएगा, जो खाने में ब देखे, तीन से चार मिनिट हो चुके है, मैंने इसे पांच मिनट तक यूँ ही रखा, ताकि ये जो मसाले है वो अच्छी तरीके से हमारी इटली के अंदर अबसॉर्फ हो जाए, हमारी जो इडली है, फ्राइड शेजवान इडली, रेडी तो सर्फ हो चुकी है, इंडक्शन करते हैं बन, निकालते हैं इसे प्लेट में, यहां गई हमारी प्लेट बाहार, कुरियांडर, सर्विंग के लिए, निकालते हैं से, गर्मा-गरम सर्फ करते हैं, देखे, कि इतनी हूपसूरत लग रही है, हमारी इडली, इसका जो रंग है, इतना खूपसूरत लग रहा है और जितनी खुबसुरत यह दिखाई दे रही है उतनी ही लजीज है खाने में बिल्कुल ट्राइ कीजेगा आप मैंने क्या किया है पहले से यह जो ग्रीन चटनी है यह रेटी कर दीती साथ में सर्फ करने के लिए और थोड़ा सा हमारे खोपरी का बुरादा है उसे स्प्रिंकल करते है यह देखे फुरी तरीके से रेडी है हमारी फ्राइड शेजवान इडली मिलकुल ट्राइ कीजेगा I hope कि आपको बहुत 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 पसंद आएगी मेरे वीडियो उसको लाइक और शेर जरूर कीजेगा YouTube पे, Facebook पे, WhatsApp पे, Twitter पे और हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजेगा लेती हूँ आपसे इजाज़त इसी वादे के साथ के फिर से हाजिर हो जाँगी कुछ ऐसी ही टेंटिंग सी रेसिपी सिर्फ आप के लिए लेकर तब तक के लिए खुदा हाफिज